नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे अपने चैनल पर। तो दोस्तों, आप सभी को पता ही कि दुनिया में कितने रहस्यमय घटनाएं मौजूद हैं और कितने mysteries अनसुलझे mysteries है। तो वैसे ही हम आज लेके आए ही एक अनसुलझे रहस्य मई घटना के बारे में, खोई हुई नगरी Atlantis का रहस्य। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज हम एक ऐसे रहस्य का पर्दाफाश करने वाले हैं जो हजारों सालों से इंसानियत को हैरान करता आ रहा है, Atlantis, एक खोई हुई दुनिया। आइए जानते हैं क्या थी Atlantis, कहाँ थी और क्यों अब भी यह रहस्य बनी हुई है। सबसे पहले Atlantis का जिक्र प्राचीन ग्रीक दार्शनिक प्लेटो ने किया था। अपने संवाद टिमायस और क्रिटियास में प्लेटो ने इस अद्भुत नगरी की कहानी सुनाई। प्लेटो के अनुसार Atlantis एक समृद्ध और शक्तिशाली राष्ट्र था जो समुद्र के बीच एक बड़े द्वीप पर स्थित था। यह नगरी अपनी प्रगति और धन दौलत के लिए मशहूर थी, लेकिन एक दिन एक भयानक तबाही के कारण यह नगरी समुद्र में डूब गई। प्लेटो के वर्णन के अनुसार Atlantis का साम्राज्य अकल्पनीय रूप से उन्नत था। वहां की वास्तुकला, सभ्यता और प्रौद्योगिकी अद्वितीय थी, लेकिन अचानक आई प्राकृतिक आपदा ने इसे समुद्र में विलीन कर दिया। Atlantis के लोग बहुत विद्वान और कुशल थे। उनके पास अत्याधुनिक जहाज, अद्वितीय धातु और विशाल महल थे, लेकिन उनका घमंड और अधर्म उन्हें विनाश की ओर ले गया। क्या Atlantis सिर्फ एक कल्पना थी या इसके पीछे कोई सच्चाई है? दुनिया भर के अनेक इतिहासकार और विद्वानों ने Atlantis को ढूंढने का प्रयास किया। कई वैज्ञानिक, अन्वेषक और पुरातत्वविद इस रहस्य को सुलझाने में जुटे रहे हैं। 19वीं और 20वीं सदी में कई वैज्ञानिक अभियानों ने Atlantis को ढूंढने का दावा किया, लेकिन आज भी यह एक पहेली बनी हुई है। इग्नाटियस डोनली जैसे इतिहासकारों ने Atlantis को अटलांटिक महासागर के बीच में बताया, जबकि कुछ इसे ग्रीस के पास मानते हैं। क्या ये स्थान सच में Atlantis है? Atlantis के संभावित स्थानों पर चर्चा करते हैं। ग्रीस के निकट सैंटोरिनी द्वीप पर मिले प्रमाण इस रहस्य को हल करने की ओर इशारा करते हैं। प्राचीन काल में यहाँ एक विशाल ज्वालामुखी विस्फोट हुआ था। क्या यह वही घटना थी जिसने Atlantis को समुद्र में डुबो दिया? कुछ विद्वानों का मानना है कि Atlantis अजोरेस द्वीपों पर स्थित था। यहाँ के अवशेष और समुद्री संरचनाएं इस दिशा में संकेत करती हैं। बहामास के निकट समुद्री संरचनाओं को भी Atlantis से जोड़ा जाता है। बिमिनी रोड नामक संरचना एक प्राचीन रास्ते के अवशेष हो सकते हैं। क्या ये प्रमाण सही है? आधुनिक विज्ञान और तकनीक ने Atlantis की खोज को नई दिशा दी है।
समुद्र के नीचे के शहरों की तस्वीरें, सैटेलाइट इमेजरी और ओशनोग्राफिक अध्ययन ने इस रहस्य को सुलझाने के नए रास्ते दिखाए हैं। हाल ही में मिली खोजें, जैसे कि स्पेन के निकट मिली प्राचीन संरचनाएं, इस बात की ओर इशारा करती हैं कि कहीं ना कहीं Atlantis का अस्तित्व था। Atlantis के बारे में अलग-अलग विचार हैं। कुछ विद्वानों के अनुसार यह सिर्फ एक काल्पनिक कहानी है, जबकि कुछ लोग मानते हैं कि इसके पीछे कोई सच्चाई छुपी है। प्रसिद्ध इतिहासकार और वैज्ञानिक इस पर बहस करते हैं कि Atlantis क्या थी। कुछ इसे प्लेटो की एक साहित्यिक रचना मानते हैं, जबकि अन्य इसे प्राचीन सभ्यता का हिस्सा मानते हैं। क्या प्लेटो ने Atlantis की कहानी के माध्यम से अपने समय की राजनीति और समाज की आलोचना की थी, या यह वास्तव में एक खोई हुई सभ्यता की सच्ची कहानी थी? Atlantis की कहानी ने सिर्फ विज्ञान और इतिहास को ही नहीं, बल्कि वर्तमान सभ्यता और संस्कृति को भी प्रभावित किया है। किताबें, फिल्में, वीडियो गेम और टीवी शो में Atlantis को कई बार दिखाया गया है। इसके रहस्य और आकर्षण ने लाखों लोगों की कल्पना को उड़ान दी है। जूल्स वर्ने की बीस thousand leagues under the sea, Disney की film Atlantis the lost empire और कई अन्य रचनाओं ने Atlantis के रहस्य को जीवित रखा है। Atlantis का रहस्य अभी भी अपनी जगह बनाए हुए है। शायद यह कहानी कभी सुलझ न पाए, लेकिन यह हमारी जिज्ञासा को जिंदा रखती है। Atlantis की खोज की यात्रा में शायद हमें अपने विचार और ज्ञान का विस्तार करने का मौका मिलता रहेगा। हमने प्लेटो के वर्णन, विभिन्न स्थानों पर की गई खोज और Atlantis के संभावित स्थानों पर चर्चा की। Atlantis का रहस्य हमें यह सिखाता है कि इतिहास और मिथक में एक महीन रेखा होती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके विचार हमें जरूर बताएं। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए रहस्य के साथ।